आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं प्रोग्राम डिकोड द कोर्ट्स में। शीतकालीन सत्र में लगातार बिल भी पास हो रहे हैं, ऐसे समय पर जब विपक्ष के सांसद इस वक्त सस्पेंड हैं और अभी फिलहाल हो हल्ला इस बात को लेकर हो रहा है कि विदाउट चर्चा किए बिना, चर्चाओं के बिना ये बिल को किस तरीके से पास कर रही है सरकार। तो विपक्ष का तो एक तरफ गुस्सा, लेकिन हम उसकी बात नहीं करेंगे। हम बात आज उस बिल की करेंगे जो फिलहाल चर्चाओं में काफी बना हुआ है, क्योंकि आज राज्यसभा में टेलीकम्युनिकेशन बिल जो है 2023 उसे रखा गया और इसे लोकसभा में तो पहले ही पास किया जा चुका है। नए बिल में देखिए कई अहम बदलाव किए जा रहे हैं जो दशकों पुराने नियमों की जगह लेने वाले हैं। तो इस नए बिल के कानून बनते ही टेलीकॉम से जुड़े अपराधों में गंभीर सजा और जुर्माने का प्रावधान हो जाएगा। लेकिन सबसे पहले ये समझना बड़ा जरूरी हो जाता है कि जिस विधेयक की हम बात कर रहे हैं, टेलीकॉम बिल 2023, ये है क्या। हम सबसे पहले आपको एक ब्रीफ में, संक्षेप में इसके बारे में बता देते हैं कि देखिए, विधेयक सुरक्षित दूरसंचार नेटवर्क की जब जब बात होती है तो उसके लिए एक कानूनी और एक नियामक ढांचा तैयार करने का प्रयास किया जाता है। मसौदे में अभी फिलहाल व्हाट्सएप हो, टेलीग्राम हो आदि संचार प्लेटफॉर्म को बिल के दायरे से बाहर करने का एक प्रस्ताव है, तो पहले के मसौदे में ऐसा बिल्कुल नहीं था। इस विधेयक में सरकार को सार्वजनिक आपातकाल या राष्ट्र सुरक्षा के मामलों में किसी भी दूरसंचार सेवा नेटवर्क को सस्पेंड करने, उसे कंट्रोल में लेने या बैन करने की शक्ति देने की अब आ, वो एक ड्यूटी उसे प्रदान करता है, यानी कि उस तरीके का इस मसौदे में उसको लेकर प्रावधान है। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं कि इस बिल से जुड़ी हुई जो खास पॉइंट्स हैं वो क्या है, यानी कि बिल से जुड़ी बड़ी बातों को ग्राफिक्स टेक्स्ट के माध्यम से आइए समझते हैं। तो पहला पॉइंट ये है कि 138 साल पुराने भारतीय टेलीग्राफ कानून को ये जो बिल है टेलीकॉम बिल 2023 ये उसे रिप्लेस करेगा। टी आर ए आई कानून 1997 को भी ये संशोधित करेगा ये बिल। और उसके बाद फर्जी सिम लेने पर तीन साल की जेल और 50 लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान है। और उसके बाद टेलीकॉम सर्विसेज की परिभाषा से ये बाहर रहेंगे। ओटीटी, ई कॉमर्स और ऑनलाइन मैसेजिंग सर्विसेज की जब जब बात आएगी और टेलीकॉम लाइसेंसिंग के नियमों में भी एकरूपता आएगी, अलग-अलग लाइसेंस की अब जरूरत नहीं होगी। और आखिरी इसकी बड़ी बात यह है कि इस नए बिल से स्टारलिंक जैसी विदेशी कंपनियों को बहुत बड़ा फायदा हो सकता है। जहां तक बात हमने शुरुआत में भी की फर्जी सिम की, हैकिंग की या फिर अन्य अपराधों में गंभीर आ, मामलों की, तो इन सब में अब सजा का प्रावधान है। जरूरत पड़ने पर सरकार किसी के भी मैसेजेस या कॉल को भी ट्रैक कर सकेगी। दोनों सदनों में पास होने और राष्ट्रपति की मंजूरी आ, मिलने के बाद ये देखिए बिल कानूनी रूप अब ले लेगा जल्द ही। और इस नए बिल में सरकार ने राष्ट्र सुरक्षा के मद्देनजर कई कदम उठाने की अनुमति जो है वो हासिल कर ली है, जिसमें कोई दो राय नहीं। सरकार के मुताबिक टेलीकम्युनिकेशन के जरिए राष्ट्र सुरक्षा को खतरा पैदा किया जा सकता है, तो इसी को ही ध्यान में रखते हुए मोबाइल कॉल्स या मैसेजेस को ट्रैक करने के प्रावधान भी रखे गए हैं। अब इसके तहत राष्ट्रीय सुरक्षा के मामलों में सरकार चाहे तो किसी के भी कॉल या मैसेजेस को ट्रैक कर सकती है। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये, मैसेज और कॉल ट्रैक सरकार करेगी, इसका मतलब क्या है? यानी कि सरकार किसी के मैसेज को इंटरसेप्ट करके पढ़ सकती है, मैसेज के ट्रांसमिशन को रोक सकती है और साथ ही इमरजेंसी की स्थिति में टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश भी दे सकती है। किस तरीके का निर्देश? निर्देश इस तरीके का कि वो कोई खास मैसेज सभी यूजर्स को भेजे। और इसी से रिलेटेड ट्रायल भी किए गए थे जिनमें अचानक आ, सभी के फोन बज पड़े थे। और इस बिल में ये एक और खास बात है कि ये प्रावधान भी रखा गया है कि अगर हैकर्स किसी के कॉल या मैसेज को ट्रैक कर सकते हैं तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। किसी के मैसेज को पहली बार बाधित करने पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा, यानी कि पेनल्टी होगी, और दूसरी बार ऐसा करने पर दो लाख का जुर्माना और तीन साल की जेल हो सकती है। अब इस कोर्ट से जुड़ा हुआ एक अहम सवाल जो हमने बेहद शुरुआत में भी रखा था कि इस विधेयक को, विधेयक के जो प्रावधान है उसको लेकर चिंता भी जताई गई है। चिंता किस तरीके की है? देखिए, सरकारों ने पहले भी शांतिपूर्ण स्थिति कायम होने तक हिंसा प्रभावित क्षेत्रों में इंटरनेट सेवाओं को निलंबित करने जैसे कई कदम उठाए हैं, ये जग जाहिर है। ये कदम जो है वो अपने आप में अभी एक बहस का विषय भी बना हुआ है, लेकिन अब दूरसंचार विधेयक के मसौदे में सरकार को नेटवर्क पर अस्थायी कब्जा करने का अधिकार देने का प्रस्ताव है। आ, कुछ रिपोर्ट्स में विशेषज्ञों के हवाले से भी कहा गया है कि सरकार को देखिए एक बात स्पष्ट करनी चाहिए, वो स्पष्ट क्या करनी चाहिए कि कब्जा क्या है और अस्थायी अवधि को डिफाइन कैसे किया जाए। अब कानून के जो आलोचक हैं वो इसको लेकर साफ आरोप लगाते हैं कि इस विधेयक के परिणाम स्वरूप ट्राई यानी कि टी आर ए आई केवल रबर स्टैंप बनकर रह जाएगा, क्योंकि ये विधेयक नियामक की शक्तियों को काफी हद तक कमजोर कर देता है। मसौदे में ट्राई अध्यक्ष की भूमिका के लिए निजी क्षेत्र के कॉरपोरेट अधिकारियों की नियुक्ति की अनुमति देने का भी प्रावधान है। तो इस प्रावधान पर बहस हो रही है और आगे बढ़ सकती है। इस मसौदे में कहा गया है कि ऐसे कार्यकारी को नियुक्त किया जा सकता है यदि ऐसे व्यक्ति के पास कम से कम 30 साल का पेशेवर अनुभव है और उसने निदेशक मंडल के सदस्य या कुछ क्षेत्रों में किसी कंपनी के मुख्य कार्यकारी के रूप में काम किया हो। और दूसरा मुद्दा स्पेक्ट्रम आवंटन का भी है, क्योंकि इस मामले पर निजी टेलीकॉम कंपनियां बटी हुई हैं। और इस साल देखिए जून में ट्राई की परामर्श प्रक्रिया के दौरान भी एलन मस्क के मुताबिक एलन मस्क के स्टारलिंक, अमेजॉन के प्रोजेक्ट कुइपर और भारत की टाटा समूह ने नीलामी के माध्यम से सैटेलाइट स्पेक्ट्रम के आवंटन का विरोध किया। तो इस बीच भारतीय एयरटेल और रिलायंस जियो ने भी स्पेक्ट्रम नीलामी का समर्थन किया था। तो कुल मिलाकर ये जो प्रावधान जोड़े गए हैं, इसको लेकर फिलहाल ये बहस का विषय बना हुआ है।